Hi friend, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले हैं Oppo Find X2 series के स्मार्टफोन की, जो कि इंडियन मार्केट में अभी तक लॉन्च नहीं हो पाया है और ये फ़ोन तो, तो बहुत ही जल्द लॉन्च हो सकता है। और इस फ़ोन में दोस्तों हमें क्या क्या फीचर देखने को मिलेगा सारा चीज़ आज हम इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। इस फ़ोन का परफॉर्मेंस कैसा रहेगा, बैटरी बैकअप कैसा रहेगा, इस फ़ोन का कैमरा फीचर्स कैसा रहेगा, सारा चीज़ आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों मैं हूं आशीष क्रिकेटर AK9 TECHNICAL से, और अगर आप मेरे चैनल में पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों आइए चलते हैं, वीडियो की शुरुआत करते हैं। डिज़ाइन की अगर बात किया जाए दोस्तों तो इस स्मार्टफोन की लुक का डिज़ाइन दोस्तों काफ़ी कमाल का है। कर्व डिज़ाइन के साथ ये स्मार्टफोन पूरी तरह से आपके हाथ में फिट बैठता है। अगर इस फ़ोन की डायमेंशन की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर मिलता है सोलह पॉइंट चार नौ सेंटीमीटर का हाइट, Width की बात करें तो सात पॉइंट चार पाँच सेंटीमीटर का हमें देखने को मिलता है। Depth की बात करें तो जीरो पॉइंट आठ सेंटीमीटर का दिया गया है। और इस फ़ोन की वजन की बात करें दोस्तों तो ये फ़ोन दो सौ नौ ग्राम का है। तो यहाँ पे दोस्तों डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया इस स्मार्टफोन में हमें देखने को मिल जाता है। अगर इस फ़ोन की डिस्प्ले की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे Ultra Vision Screen हमें देखने को मिलता है, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ देखने को मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों स्क्रीन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ वर्क करने वाला है। यहाँ पे दोस्तों three K Q H D plus और बिलियन कलर वेरिएंट देखने को मिलता है, जो कि इस स्मार्टफोन की स्क्रीन को फ्लैगशिप लेवल का बनाता है। अगर इस फ़ोन की परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर मिलता है Snapdragon 865 का चिपसेट, जो कि काफ़ी पावरफुल चिपसेट है दोस्तों। गेमिंग के लिए ये स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया रहेगा। फ्री फायर, पबजी जैसे गेम हम काफ़ी स्मूथली खेल सकते हैं। साथ में दोस्तों हमें बारह जी बी का रैम देखने को मिलता है। और इस फ़ोन की अगर रोम की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे दो सौ छप्पन जी बी का हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों हमें स्टोरेज कैपेसिटी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाता है। वीडियो, ऑडियो, फोटो और इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट हम ज़्यादा से ज़्यादा इस स्मार्टफोन में स्टोर करके रख सकते हैं। अगर इस फ़ोन की ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे एंड्रॉयड वर्जन टेन का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलता है, जो कि कलर ओ एस सेवन पॉइंट वन पे वर्क करता है। और इस फ़ोन के अगर कैमरा की बात करें दोस्तों तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस फ़ोन की रियर कैमरा की। तो यहाँ पे दोस्तों rear camera triple camera setup के साथ देखने को मिलता है, जिसमें कि अड़तालीस मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा दिया गया है, बारह मेगापिक्सल का दोस्तों यहाँ पे अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा और तेरह मेगापिक्सल का दोस्तों यहाँ पे टेलीफोटो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि दोस्तों हम पाँच गुना तक हाइब्रिड जूम कर सकते हैं और बीस गुना तक इसे डिजिटल जूम किया जा सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों कैमरा फीचर्स काफ़ी बढ़िया हमें देखने को मिल जाता है। और इस कैमरा से दोस्तों हम फोर के थर्टी एफ पी एस में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर इस फ़ोन की फ्रंट कैमरा की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे हमें सिंगल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि बत्तीस मेगापिक्सल का दिया गया है। और इस कैमरा से भी दोस्तों हम फुल एच डी थर्टी F में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे कैमरा के मामले में ये स्मार्टफोन दोस्तों काफ़ी ज़बरदस्त रहेगा। अगर इस फ़ोन की बैटरी की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे चार हज़ार दो सौ एम एच का बैटरी देखने को मिलता है, जो कि पैंसठ वाट का super boost flash charging support करता है।
और कहा जा रहा है दोस्तों कि ये 40% सिर्फ 10 मिनट में चार्ज कर सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों चार्जिंग सपोर्ट हमें काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाता है। और अगर इस फ़ोन की नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी की बात करें दोस्तों तो ये स्मार्टफोन 5G कनेक्टिविटी को सपोर्ट करता है। और इस स्मार्टफोन में दोस्तों हमें डुअल सिम का ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि G S M to G S M होगा और दोनों ही सिम दोस्तों हमें नैनो सिम में देखने को मिलेगा। अगर इस फ़ोन की प्राइस की बात करें दोस्तों तो ये फ़ोन हमें सत्तर से पचहत्तर हज़ार रुपया के बीच में देखने को मिल सकता है। हो सकता है दोस्तों ये स्मार्टफोन हमें सत्तर हज़ार से कम प्राइस में भी देखने को मिल सकता है। और ये फ़ोन दोस्तों कब तक लॉन्च होगा अभी तक इसकी पूरी जानकारी नहीं मिल पाई है। तो दोस्तों आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा इसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, ताकि आपके कमेंट से मैं मोटिवेट हो सकूं और आपके लिए नए नए वीडियो लेकर आता रहूं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले दिन नए वीडियो के साथ। तो आज के लिए टेक केयर, जय हिंद, बाय बाय।